Guys, welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और आज इस Video me ham log जानेंगे कि आफ्टर C Section delivery हम अपना Pet kaise Kam kar सकते हैं। बहुत सारे लोगों की ये क्वेश्चन होता है कि C Section ke baad बहुत सारे लोग ऐसा मानते भी हैं कि C Section ke baad Pet निकल आता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप थोड़ी सी चीज़ों का ध्यान रखेंगी तो आपका Pet बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। जो आपका पहले फिगर था बिल्कुल बॉडी आपकी वैसे ही शेप में आ जाएगी। तो यहाँ पर कुछ चीज़ों का आप अगर ध्यान रखती हैं तो बिल्कुल आप शेप में रहेंगी, बिल्कुल भी Pet नहीं निकलेगा। तो चलिए Video में आगे बढ़ते हैं। Video आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, तो Video को अभी से लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए। चलिए Video स्टार्ट करते हैं।
तो जो सबसे पहली चीज़ आपको after delivery तुरंत ही delivery के बाद स्टार्ट करनी है वो है गर्म पानी पीना। मतलब जो ल्यूक वार्म पानी होता है, हल्का सा गुनगुना पानी पीना। गुनगुना पानी पीना बहुत ज़रूरी है delivery के बाद। बिल्कुल भी आपको अगर आप कर सकती हैं तो छः महीने तक बिल्कुल भी ठंडा पानी ना पिएँ। छः महीने तक आपको सिर्फ और सिर्फ गुनगुना पानी ही पीना है। पानी को और अच्छा बनाने के लिए यहाँ पे आप उसमें अजवाइन का यूज़ कर सकती हैं। अजवाइन के यहाँ पे बहुत सारे गुण हैं। अगर आप अजवाइन को पानी में मिलाती हैं, गुनगुना पानी जैसे होता है वैसे वो टेस्टलेस हो जाता है। अगर उसमें आप अजवाइन मिलाएंगी तो उसका टेस्ट भी बढ़ेगा, साथ साथ में अजवाइन आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देगा। जब हमारा सिजेरियन होता है तो हमारे टाके आए हुए होते हैं, उसकी वजह से अगर हमें कॉन्स्टिपेशन होता है
तो हमारे स्टिचेस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो अजवाइन अगर आप लेती हैं गुनगुने पानी के साथ में तो भी आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। आप एक लीटर पानी लीजिए, उसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिए, उस पानी को बॉयल कर लीजिए और जब वो हल्का सा ल्यूक बॉम रह जाए तब आप उसको पीजिए। तो यहाँ पे आपको अगर इस तरीके से आप पानी पियेंगी, छः महीने तक लगातार पियेंगी तो ये आपके वेट लॉस में भी हेल्प करेगा, साथ साथ में जो आपका बढ़ा हुआ Pet है वो भी कम करेगा। नेक्स्ट जो आपको करना है वो है वॉक। हल्का हल्का सा वॉक स्टार्ट करिए। आपको जब भी लगे कि हाँ अभी आप चलने में समर्थ हैं, आप चल सकती हैं अच्छे से, तब आप अपने घर से स्टार्ट करिए। पहले घर में वॉक करिए, फिर छत पे जाके आप वॉक कर सकती हैं, पार्क में जाके इवनिंग मॉर्निंग वॉक कर सकती हैं। तो इस तरीके की वॉक आपको ज़रूर से करनी है। जब भी आप ठीक फील करने लगें आप हल्का हल्का वॉक करिए, लगभग पहले पंद्रह मिनट करिए, फिर बीस मिनट करिए, तीस मिनट करिए। इस तरीके से आपको वॉक का टाइम बढ़ाते जाना है। टहलने से आपका जो फैट बढ़ा हुआ है वो भी कम होगा, साथ साथ में आपका Pet भी कम होगा। नेक्स्ट आपको जो करना है वो है ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग आपको ज़रूर से करनी है। क्या होता है कि लगभग एक दो महीने के बाद delivery के बाद जो हमारा बढ़ा हुआ यूट्रस होता है जिसमें बेबी रहता है वो धीरे धीरे सिकुड़ना शुरू करता है और जब वो सिकुड़ता है तो इसमें ब्रेस्ट फीडिंग बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। जब बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग करता है, जब वो शक करता है, लैच करता है, तब जो हमारा यूट्रस होता है वो सिकुड़ता है, तो उसकी वजह से हमारा Pet बहुत जल्दी अंदर जाता है। तो ब्रेस्ट फीडिंग बहुत हेल्प करती है हमारा वेट Reduce करने में, साथ साथ में हमारा Pet kam करने में। इसके अलावा आपको लेनी है अच्छी नींद। अच्छी नींद बहुत ज़रूरी है।
जब बेबी सो रहा हो तो आपको सोना चाहिए, क्योंकि क्या होता है रात में बहुत सारे बेबीज जागते हैं तो हम नींद नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से हमें स्ट्रेस होता है।
और स्ट्रेस की वजह से कुछ हार्मोन ऐसे सिक्रीट होते हैं जो हमारा वेट बढ़ाने में काम करते हैं, तो इसीलिए आपको अच्छी नींद लेनी है। नेक्स्ट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप आपको ये करना है कि आपको अपना बेली जो है, जो हमारा पेट लटक गया है, उसको सपोर्ट देना है। थोड़ा सा जो बेली बेल्ट आती है, एब्डोमिनल बेल्ट बोलते हैं जिसको प्रेगनेंसी के Delivery के बाद हम जो यूज़ करते हैं, वो आपको बांधनी है और वो लगभग आप छः महीने तक लगातार लगाइए। जैसे कि आपका अगर C Section हुआ है तो आप डॉक्टर से पूछ के बेल्ट को बांध सकते हैं। C Section के भी पंद्रह बीस दिन के बाद हम बेल्ट को लगा सकते हैं। बेल्ट बहुत हेल्प करती है हमारा जो बड़ा हुआ पेट है, जो लटक जाती है खाल, उसको सही करने में, उसको सुडोल बनाने में, तो ये बेल्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है। एक अच्छी बेल्ट आप लीजिए मार्केट से। एब्डोमिनल बेल्ट को कैसे लगाना है इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो शेयर किया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट जो सबसे इफेक्टिव तरीका है वो है exercise. जब भी आपका C Section हुआ है और जब भी आपको लगता है कि हाँ दो तीन महीने के बाद आप अभी ठीक फील कर रही हैं, आप exercise कर सकती हैं, तो डॉक्टर के राय से आपको exercise ज़रूर शुरू करनी चाहिए। Exercise बहुत हेल्प करती है हमारे वेट लॉस में, हमारे जो फिगर है, जो बॉडी है, उसको शेप में लाने में, तो exercise बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन हम बेबी के साथ बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, जिसकी वजह से हम exercise नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे कुछ exercise ऐसी है जैसे स्क्वाट हो गया। स्क्वाट आप बाथरूम में जब भी नहाने जाती हैं, पाँच मिनट में स्क्वाट अगर आप तीस पैंतीस स्क्वाट कर लेती हैं बाथरूम में जाके, तो ये आपको बहुत हेल्प करेंगे आपका वेट लॉस करने में। स्क्वाट आप कभी भी कहीं भी किचन में खड़ी हैं आप वहाँ भी कर सकती हैं, बेबी के साथ हैं वहाँ भी कर सकती हैं। इस तरीके के आपको प्लैंक करने हैं। प्लैंक भी बहुत हेल्प करता है हमारे वेट लॉस में, हमारे फिगर को शेप में लाने में, तो ये भी बहुत ज़रूरी exercise है। बाकी exercise पे मैंने एक डिटेल वीडियो भी शेयर किया है, वो भी आप देख सकते हैं। वो चार exercise या पांच exercise हैं जो हमारे वेट लॉस बहुत जल्दी करती है और जो हमारा लटका हुआ पेट होता है वो लगभग लगभग एक महीने में कम हो जाता है। अगर आप रेगुलर exercise करती हैं, पूरे एक महीने तक फॉलो करती हैं, तो आप ये एक्सरसाइजेज़ वगैरह कर सकती हैं आराम से। और ये सारे टिप्स अगर आप अपनाएंगी तो बहुत जल्दी आपका वेट लॉस भी हो जाएगा और बहुत जल्दी आपका पेट भी अंदर चला जाएगा। तो यहाँ पर टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। आप जब भी अच्छा फील करें, जब भी सही फील करें, तब आप ये एक्सरसाइजेज़ कर सकती हैं। आप I hope कि आपके लिए वीडियो यूज़फुल रहा होगा। वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.